Hello everyone, this is Dr. Supriya Sonalika, Department of Political Science, YSNM College. Very good morning to all of you. Dear students, आज का जो हमारा क्लास है वो यूजी सेमेस्टर फोर के स्टूडेंट्स के लिए है और यूजी सेमेस्टर फोर फोर के कोर्स में जो paper-9 है मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का, उसके अंतर्गत unit-3, जिसके अंतर्गत हमें John Lock जो एक मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट हैं, विचारक हैं, उनके विचारों का अध्ययन हमें करना है। और इस यूनिट के अंतर्गत हमें उनके जो पॉलिटिकल व्यू हैं उसको देखना है और स्पेशली हमें उनके पॉलिटिकल व्यू के अंतर्गत जो state of nature है, राज्य का स्वरूप के बारे में उन्होंने क्या कहा है, साथ ही साथ उनका समझौतावादी सिद्धांत जो है कॉन्ट्रैक्ट, उस, उसकी क्या व्याख्या उन्होंने की है, और उसके साथ साथ Natural Rights and सॉवरेनिटी, ये चार सब टॉपिक्स इस चैप्टर के अंतर्गत हम, हमें पढ़ना है। आज के क्लास में हम लोग John Lock के संक्षिप्त जीवन परिचय का अध्ययन करेंगे, साथ ही साथ उनके जो पॉलिटिकल व्यू हैं उसके अंतर्गत राज्य के स्वरूप के बारे में उन्होंने क्या बताया है उसका अध्ययन करेंगे, और समझौता जो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट की बात की गई है, कही है, उस समझौते को समझने का प्रयास करेंगे और Natural Rights के बारे में उनके जो विचार हैं उसको जानेंगे। तो सर्वप्रथम जो है हम उनके जीवन परिचय से आरंभ करते हैं। तो John Lock जो हैं वो राजनीतिक दर्शन के इतिहास में एक सुप्रसिद्ध अंग्रेज दार्शनिक John Lock का जन्म समरसेटशायर के रिंगटन नामक स्थान पर एक कट्टर प्यू-, प्यू-, प्यूरिटन परिवार में हुआ था, 1632 में हुआ था। लॉक का राजनीतिक दर्शन के इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है और John Lock को हॉब्स की तरह सामाजिक समझौते सिद्धांत एवं संप्रभुता संबंधी जैसे सिद्धांतों को आगे बढ़ाने का महत्वपूर्ण योगदान जो है इन्होंने दिया है। और John Lock के द्वारा पहली बार उदारवाद, जनतंत्र, नागरिक, नागरिकों के मौलिक अधिकार की वकालत की गई है।
अतः John Lock को उदारवाद के जनक के रूप में भी हम स्वीकार करते हैं। John Lock की जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो घर पे हुई और पंद्रह वर्ष की आयु में वे वेस्टमिनिस्टर स्कूल में इनका प्रवेश हुआ और 1658 में लॉक ने एमए की उपाधि प्राप्त करके बाद में वह क्राइस्ट चर्च कॉलेज में यूनानी भाषा, दर्शन शास्त्र और अलंकार शास्त्र के ट्यूटर के रूप में काम करते रहे और बाद में अध्यापन में रुचि होने के कारण जो है वह पद त्याग कर ऑक्सफोर्ड के विश्वविद्यालय, विख्यात जो ऑक्सफोर्ड के विख्यात चिकित्सक डॉक्टर डेविड थॉमस का शिष्य बनकर औषधि शास्त्र की शिक्षा प्राप्त की। लॉक ने इंग्लैंड के गौरवपूर्ण क्रांति जो 1688 में हुई, उसका भी इन्होंने समर्थन किया है। John Lock के विचारों में, विचारों के प्रभाव के कारण ही इंग्लैंड में व्यापक परिवर्तन हुए और 1688 की जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन था, गौरवपूर्ण क्रांति हुआ, जिसके माध्यम से इंग्लैंड में संसदीय शासन व्यवस्था को स्थापित किया गया है। अंग्रेजी विचारक John Lock मानव अधिकारों का, अधिकारों के भी महान समर्थक थे। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान पर, संविधान निर्माण पर John Lock का प्रभाव हमें देखने को मिलता है। और स्वास्थ्य की बाद में दुर्बलता के कारण जो John Lock हैं, उनकी मृत्यु 1707 ईस्वी में हो गई। इसके बाद हम इनकी, ये था इनका संक्षिप्त जीवन परिचय। इसके बाद हम इनकी रचनाओं की बात करते हैं। तो ये John Lock बहु प्रतिभा के धनी जो थे, वो थे एक लेखक के रूप में, शिक्षा, जीवन चरित्र, अस्त्रशास्त्र, धर्मशास्त्र, दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र, उद्यान विज्ञान और प्राकृतिक विज्ञान, ऐसे विभिन्न विषयों पर तीस से भी ज़्यादा पुस्तकों की रचना John Lock के द्वारा की गई है। लेकिन इसमें से जो कुछ पुस्तक जो है राजनीति के क्षेत्र में जो John Lock के द्वारा लिखी गई है, उन पुस्तकों में जो पहली पुस्तक है वो है टू ट्रिटीज ऑन गवर्नमेंट।
जो टू ट्रिटीज ऑन गवर्नमेंट जिसका प्रकाशन 1690 में हुआ, और लॉक की इस रचना के संबंध में बाहन एक विचारक हैं, ने मत प्रकट किया है कि लॉक की ट्रिटाइजेस एक दोनाली बंदूक की तरह है, जिसमें एक फिल्मर और दूसरी हॉब्स के विरुद्ध तनी हुई नज़र आती है। दूसरी जो इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है वो है अ लेटर ऑन टॉलरेंस, जो 1689 में लिखी गई है, लिखी गई थी। तीसरी जो महत्वपूर्ण पुस्तक है वह है एसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग, जो 1690 में लिखी गई थी। इसके बाद जो इनकी अगली पुस्तक है अ लेटर ऑन टॉलरेंस 1690 में लिखी गई। नेक्स्ट इनकी जो पुस्तक a third letter on tolerance, ये 1692 में लिखी गई। चौथी a fourth letter on tolerance 1695 में लिखी गई। और एक और इनकी पुस्तक थी फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कार्डिनिया 1673 में लिखी गई थी। तो ये कुछ पुस्तकें हैं जो महत्वपूर्ण इनकी पुस्तकें हैं और स्पेशली जो है Political science, राजनीति विज्ञान से संबंधित है। अब हम आते हैं इनकी रचनाओं की शैली के बारे में कि वो किस तरह से लिखी गई है। तो John Lock ने अपने राजनीतिक सिद्धांतों के प्रतिपादन में अगमनात्मक पद्धति का सहारा लिया है और उसने इस बात पर जोर दिया है कि समस्त ज्ञान का संचय अनुभव के आधार पर किया जाता है। यानी लॉक ने मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को ज़्यादा महत्व दिया है, मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को ज़्यादा महत्व दिया है और जो अग-, अगमनात्मक पद्धति के साथ-साथ लॉक ने वर्णनात्मक डिस्क्रिप्टिव मेथड्स को भी अपनाया है और लॉक की यह पद्धति भी अनुभव पर आधारित है और वैज्ञानिकता से प्रभावित है। तो ये उनके कुछ उनकी जो रचना शैली है उसके बारे में हमने चर्चा की। इसके बाद जो John Lock हैं तो उनके जो राजनीतिक विचार हैं, उस राजनीतिक विचार की हम चर्चा करेंगे और उनकी राजनीतिक विचार के अंतर्गत सामाजिक समझौते सिद्धांत, राज्य का सिद्धांत जो लॉक ने दिया है, साथ ही साथ शासन और सरकार संबंधी विचार उनके क्या थे, और उसके बाद इनके जो प्राकृतिक अधिकार से संबंधित जो इन्हें उन्होंने बातें कही है, इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। तो लॉक का जो सामाजिक समझौते का सिद्धांत था, तो सामाजिक सम वो क्या था उसके बारे में हम पहले चर्चा करेंगे। तो सामाजिक समझौते का सिद्धांत सिद्धांत जो है को John Lock ने लॉक, हॉब्स और रूसो की तरह ही उसको उल्लेखित किया गया है। ये तीनों जो हैं, जो हॉब्स, लॉक एंड रूसो, ये कॉन्ट्रैक्टवादी या संविदावादी विचारक के नाम से भी जानते हैं। और पहला संविदावादी विचारक जो थे वो आपको हॉब्स, हमने लास्ट पिछले क्लास में उनका अध्ययन किया। और इस क्लास में जो हम लोग है लॉक के बारे में जो जो एक समझौतावादी विचारक हैं उनके बारे में हम पढ़ रहे हैं। और इनके द्वारा लॉक हॉब्स की तरह ही राज्य की स्थापना करते हैं और लॉक अपने सामाजिक समझौते संबंधी विचारों को निम्नलिखित बातों से जो है स्पष्ट करते हैं। पहली जो बात है कि मानव स्वभाव, उन्होंने अपने इस प्राकृत जो उनका सामाजिक समझौतावादी सिद्धांत था उसके अंतर्गत जो उन्होंने मानव के स्वभाव की व्याख्या की है उसकी चर्चा हम लोग कर रहे हैं। तो मानव स्वभाव के बारे में उसने क्या कहा है? लॉक के ने कहा है कि विवेक मानव का सर्वप्रथम गुण है और मनुष्य तर्कशील और विचारशील होता है। मनुष्य की यह तर्क शक्ति और विवेकशीलता उसे नैतिक नियमों में मर्यादित रखती है और मनुष्य में पारस्परिक सहयोग और सामाजिक गुण के सामाजिकता के गुण भी होते हैं। वह प्रेम, दया, शांति, एकता, सज्जनता और नैतिकता में विश्वास रखता है। लॉक इस बात पर बहुत ज़्यादा बल देते हैं कि सब व्यक्ति प्राकृतिक रूप में समानता की अवस्था में होते हैं। लॉक ने यह भी कहा है, हॉब्स की भांति लॉक ने भी मानव स्वभाव की चर्चा की है और जैसा कि मैंने कहा, लेकिन हॉब्स का जो मनुष्य में केवल पार्श्विक प्रवृत्तियों का देखा है और उसको वर्णन किया है, जबकि लॉक ने मनुष्य की की प्रमुख विशेषता उसकी बुद्ध, उसके बुद्धि, उसके विचार या उसे विचारवान प्राणी माना है और लॉक मानवीय विवेक और बुद्धि में को महत्व देते हैं। John Lock ने कहा है कि मनुष्य स्वभाव से ही एक सामाजिक प्राणी है, जो परस्पर सहयोग और दया के दया के और सद्भावना के आधार पर दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध रखते हैं, जीवन व्यतीत करते हैं। हॉब्स तथा लॉक के मानव स्वभाव संबंधी विचार में बुनियादी अंतर हमें देखने को मिलता है, जहां हॉब्स व्यक्ति को, मानव को एक जंगली पशु कहते हैं के रूप में उन्हें स्वीकार करते हैं, वही मनुष्य एक नैतिक प्राणी के रूप में उसे स्वीकार करता है। हॉब्स का मनुष्य और हॉब्स का जो मनुष्य है वह घोर झगड़ालू स्वार्थी है, जबकि लॉक का मनुष्य परोपकारी और शांति प्रिय है। इस प्रकार लॉक हॉब्स के विपरीत मनुष्य को बौद्धिक एवं नैतिक प्राणी के रूप में स्वीकार करते हैं। तो ये था मानव स्वभाव संबंधी जो विचार थे वो। और मैं इसको कॉम्परेटिव आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो और आप जानें कि हॉब्स ने क्या कहा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है दोनों को टाई अप करके क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए स्पष्ट रूप से, क्योंकि ये सभी समझौतावादी विचारक हैं तो इनमें डिफरेंसेस क्या है और हम क्यों इनको भी पढ़ रहे हैं। जब एक समझौतावादी विचार था ही तो फिर दूसरे की क्या आवश्यकता थी। तो इस जब हम इसका कॉम्परेटिव स्टडी करेंगे तब हमें समझ में आएगा कि इस इस विचारधारा के पीछे क्या रीज़न था, क्या उनका सोच था। तो ये था उनके उनका जो लॉक का जो की जो मानव के स्वभाव के संबंधी उसने जो बत, बातें बताई है उसके बारे में। और दूसरा जो बात जो लॉक ने कहा है कि कहा है कि लॉक ने प्राकृतिक रूप से तमाम लोगों को शक्ति, स्थिति और अधिकार में समान पाया है। और लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में जो हम उनकी प्राकृतिक अवस्था की चर्चा कर रहे हैं, सेकेंड पॉइंट जो हमारा है प्राकृतिक अवस्था, तो हॉब्स ने मनुष्य को घोर स्वार्थी बतलाया था तथा प्राकृतिक अवस्था को सतत युद्ध एवं संघर्ष की दशा बताया था के रूप में उसको स्वीकार किया था हॉब्स ने। परंतु लॉक ने मनुष्य को एक सामाजिक प्राणी बताया है और प्रा, सामाजिक प्राणी के रूप में वह उसको एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं। अतः मनुष्य की प्राकृतिक अवस्था को पारस्परिक युद्ध की अवस्था न मानकर सहयोग की सहयोग की आवश्यकता के रूप में इसको स्वीकार करते हैं लॉक। लॉक की प्राकृतिक अवस्था में जो है हम बहुत सारे गुण देख सकते हैं कि पहला जो गुण था कि प्राकृतिक अवस्था में शांति एवं पारस्परिक सद्भाव, सद्भावना जो थी पर आधारित थी। दूसरा जो है कि प्राकृतिक अवस्था पूर्ण रूप से स्वतंत्र स्वच्छंद नहीं थी और बल्कि उस पर प्राकृतिक कानूनों का नियंत्रण था। जैसे कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की हत्या नहीं, जिससे कि कोई व्यक्ति एक दूसरे व्यक्ति की हत्या नहीं कर सकता था और दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का हनन नहीं कर सकता था, ना ही उसके जीवन को नष्ट कर सकता था। चौथी जो महत्वपूर्ण बात थी इसकी प्राकृतिक लॉक की प्राकृतिक अवस्था की, कि लॉक ने प्राकृतिक अवस्था में मनुष्यों को तीन तरह के अधिकारों से लैस किया है, उसको दिया है। और उसमें जो पहला अधिकार है वो है जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ, तो इसका अधिकार दिया है। दूसरा जो है स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम या राइट टू लिबर्टी। एंड तीसरा जो उसका महत्वपूर्ण अधिकार था वो है संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी। मीन्स तीन तरह के Natural Rights की बात जो है वो स्वीकार करते हैं लॉक की प्राकृतिक अवस्था में इस तीन तरह के अधिकार जो थे वो मनुष्यों के पास जो है उनको प्रकृति से मिले हुए थे। और इस प्रकार लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था काफ़ी स्वर्णिम अवस्था थी, परंतु निम्न कुछ कमियां थीं जिसके कारण मनुष्य को समझौते करने के लिए विवश होना पड़ा और समझौते के द्वारा राज्य का निर्माण करना पड़ा। तो उसकी जो कमियां थीं या परिस्थितियां थीं वो कौन सी परिस्थितियां थीं उसकी चर्चा हम करते हैं अब। तो इसमें जो पहली जो बात बताई गई है कि इसमें कोई निश्चित एवं सर्वसहमत, सर्वसम्मत विधि नहीं थी। कानून का मतलब अभाव था। क्रियान्वित करने वाली कोई ऐसी संस्था नहीं थी, उस कानून को इम्प्लीमेंट करने की कोई संस्था नहीं थी जिसके कारण व्यक्ति को समझौते के लिए विवश होना पड़ा या समझौता करना पड़ा। दूसरा जो महत्वपूर्ण बात था, कारण था कि प्राकृतिक नियमों एवं विधानों को उनके अनुरूप क्रियान्वयन करने वाली कोई संस्था नहीं थी, ठीक है। और तीसरा जो था कि निष्पक्ष न्याय को स्थापित करने वाली कोई संस्था नहीं थी। अतः जो ये तीनों जो कारण थे, इसके कारण जो स्वर्णिम प्राकृतिक अवस्था के बावजूद इन कठिनाइयों के कारण मनुष्य आपस में समा आपस में सामाजिक समझौते कर राज्य का निर्माण करना चाहते थे और उन्होंने राज्य का निर्माण किया। और प्राकृतिक अवस्था की जैसे जो चर्चा उन्होंने की है, जैसा कि उन्होंने बताया कि प्राकृतिक लॉक ने जिस प्राकृतिक अवस्था का चित्रण किया है वह क्या था? राज्यहीन अवश्य है परंतु समाजहीन नहीं था। लॉक की प्राकृतिक अवस्था अवस्था जो राज्यहीन है में व्यक्ति तर्क और विवेक का प्रयोग करने करके शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण ढंग से उसको करते थे तथा स्वतंत्रता एवं समानता का उपभोग उपभोग भी करते थे। और इस समन्वय एवं सहयोग पर आधारित सामाजिक अवस्था का कारण है प्राकृतिक नियम, और इसलिए उन्होंने प्राकृतिक नियम की बात की है। तो लॉक ने प्राकृतिक नियमों के अस्तित्व को प्रमाणित करने का जो है वो प्रयास नहीं किया था। लॉक का मानना था कि प्राकृतिक अवस्था प्राकृतिक नियमों पर आधारित होती है। चूँकि प्राकृतिक नियम नैतिक नियम हैं, इसलिए प्राकृतिक अवस्था को नैतिकता से परिपूर्ण अवस्था भी कही जा सकती है। और लॉक अपने राजनीतिक सिद्धांत के निर्माण का निर्माण जो है वो प्राकृतिक नियमों के आधार पर करना चाहते हैं। लॉक ने प्राकृतिक नियम के अर्थ को स्पष्ट करते हुए लिखा है कि प्राकृतिक अवस्था पर प्राकृतिक नियमों का शासन होता है और ये नियम प्रत्येक मनुष्य के लिए बंधनकारी होते हैं और ये नियम तर्क पर आधारित होते हैं और संपूर्ण मानव जाति को यह बताते हैं कि तमाम मनुष्य समान है, इसलिए मनुष्यों को एक दूसरे के जीवन, संपत्ति और स्वतंत्रता को हानि नहीं पहुंचानी चाहिए, क्योंकि प्राकृतिक नियम संपूर्ण मानव जाति की सुरक्षा एवं शांति चाहता है, इसलिए तमाम लोगों को इसका पालन करना चाहिए। प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक नियमों को मनुष्यों द्वारा लागू किया जा सकता है और प्रत्येक मनुष्य को इन नियमों को तोड़ने वाले को इतना दंड देने का अधिकार है जितना कि इन नियमों को भंग करने से रोकने के लिए आवश्यक हो। और इस तरह से जो लॉक हैं उन्होंने 1688 में जो इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति हुई, गौरव उस क्रांति के समर्थक होने के कारण लॉक का मनुष्यों के अधिकार का सम, का भी एक समर्थक होना आवश्यक ही था, क्योंकि लॉक के जो प्राकृतिक जो नियमों के अनुसार जो है समानता को सब मनुष्यों का जन्म सिद्ध अधिकार घोषित किया और फिर समानता समानता के आधार पर मनुष्य के प्राकृतिक जो सिद्धांत है, प्राकृतिक अधिकार के जो उसका जो सिद्धांत है उसको प्रतिपादित उन्होंने किया है। और इस तरह से लॉक ने प्राकृतिक दशा में तमाम लोगों को प्राकृतिक नियम के द्वारा तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकार प्राप्त थे, जैसे कि मैंने शुरू में ही बताया कि जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार जो है वो उनके प्राप्त थे। इसके बाद जो आ, उन्होंने इस जो प्राकृतिक अवस्था की चर्चा के बाद सामाजिक समझौते द्वारा जो राज्य की उत्पत्ति होती है तो समझौता किस तरह से होता है। तो प्राकृतिक अवस्था की जो असुविधाएँ थी को दूर करने के लिए लॉक के अनुसार मनुष्यों ने एक समझौता किया। सब मनुष्यों के समान होने के कारण यह समझौता सब मनुष्यों का सब मनुष्यों के साथ था और इसके द्वारा एक उत्तरदायी शासन की स्थापना की गई और एक राज्य की स्थापना हुई तथा एक सभी एक जैसी सिविल सोसाइटी की स्थापना की गई, जहां उत्तरदायी सरकार ही कानून के शासन को की की स्थापना हो सके और लोगों के कल्याण एवं अधिकारों को सुरक्षित रखा जा सके। अर्थात लोग लॉक ने ऐसे राज्य को जन्म दिया जहां सीमित एवं उत्तरदायी सरकार जो है उसकी स्थापना की है। तो इस प्रकार लॉक ने जो है, लॉक का जो जो राज्य है, लॉक का जो राज्य का की जो संविदा है उसकी सम, उस संविदा की विशेषताएं क्या हैं, तो उसके संविदा की जो विशेषताएं हैं उसमें पहला है कि इस संविदा का उद्देश्य जहाँ तक हो सके प्राकृतिक स्वतंत्रता की रक्षा करना है। दूसरा जो इसका उद्देश्य है कि हॉब्स की भांति लॉक भी शासन को संविदा सरकार के निर्माण के वक्त जो है वो उसे अलग रखता है। लॉक के समझौते का दोहरा स्वरूप है और लॉक के अनुसार राज्य सत्ता का मूलाधिकार जनता की सहमति है। लॉक के समझौते के अनुसार हॉब्स के समझौते की भांति निरंकुश अथवा स्वेच्छाचारी जो है वो शासन का निर्माण नहीं होता, बल्कि शक्ति से मर्यादित तथा उस, उसके उद्देश्य जो हैं वो निश्चित होते हैं। और लॉक ने शासन के विरुद्ध विद्रोह करने का अधिकार भी जनता को देते हैं और यदि शासन के आदेश जनता जो है वो आदेश को मानना, आदेश से जनता की प्राण भी मतलब वो देने के लिए तैयार होना चाहिए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि उसकी जो विशेषताएं हैं, यह समझौता जो है एक बार हो जाने के बाद रद्द नहीं किया जा सकता था। दूसरा था कि यह समझौता एक ऐसा समझौता था जिसे पीढ़ी दर पीढ़ी स्वीकार किया जा सकता था, किया जाता था। तीसरा, यह एक ऐसा समझौता था जिसके द्वारा प्राकृतिक अवस्था का अंत करके अंत तो होता है, साथ ही साथ प्राकृतिक नियमों को मजबूती से जो है वो लागू करने का भी जो है वो प्रयास कर किया जाता है कि किस तरह से उसको हम फिर से जो है वो लागू कर सकें।
सामाजिक समझौते के माध्यम से ऐसे समाज की स्थापना करते हैं जहाँ पे उत्तरदायी सरकार होती है। और इस प्रकार जो हम देखते हैं कि लॉक का जो सामाजिक समझौता जो है वो हॉब्स के विपरीत नागरिकों के को एक, एक जो है जो है उनको विद्रोह करने का भी अधिकार देती है। तो इस प्रकार जो समझौता होता है तो समझौता जो होता है और ये जो अध्ययन जो होता है उसके बाद जो है राज्य का जो स्वरूप होता है वो किस तरह से होता है, इसकी चर्चा हम लोग करेंगे कि राज्य के का स्वरूप किस तरह का होगा। तो जो संविदा होता है उस संविदा के आधार पर लॉक के राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य जनता का कल्याण होता है। और लॉक ने जिस राज्य की बात की है वह जनता के लिए है, ना कि राज्य के लिए। दूसरी जो महत्वपूर्ण जो बात आती है निकलकर इस समझौते से कि लॉक के राज्य का आधार जनता की सहमति है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात आती है कि लॉक द्वारा प्रतिपादित एक संवैधानिक राज्य है। दूसरे शब्दों में लॉक का राज्य कानून के शासन, रूल ऑफ लॉ पर आधारित है। तीस चौथी जो महत्वपूर्ण बात समझ में आती है कि लॉक का राज्य हॉब्स की भांति निरंकुश नहीं है, क्योंकि इसके राज्य में विधि का शासन होता है। जो पांचवी बात समझ में आती है कि लॉक के राज्य में सहिष्णु राज्य का नाम दिया जा सकता है। सहिष्णु राज्य के नामकरण के पीछे कारण यह है कि लॉक के राज्य में विभिन्न धर्मावलंबियों के धर्म धर्मावलंबियों के विचारों का आदर होता है, मतलब धर्मनिरपेक्षता की बात की झलक आती है समझ में। लॉक के राज्य का कार्य सीमित और एवं नकारात्मक है। लॉक का राज्य केवल कानून एवं व्यवस्था को बनाए रखने जैसे नियोजनात्मक कार्यों का संपादन करता है। लॉक के राज्य को उदारवादी राज्य भी कहा जा सकता है। लॉक के राज्य को उदारवादी राज्य कहने के पीछे कारण यह है कि उसके राज्य का आधार जनता की सहमति है और इसका उद्देश्य जन कल्याण है। वह सहिष्णु और मर्यादित है तथा वह जनता को विशेष परिस्थितियों में विद्रोह करने का भी अधिकार देता है जो हॉब्स नहीं देता। सच तो यह है कि लॉक के लॉक से जो लॉक के राज्य में नारियों एवं निर्धनों को भी नागरिकता से वंचित करने जैसे अप्रजातांत्रिक कदम उठाए गए हैं। तथापि शासकों पर नैतिक प्रतिबंध लगाकर अपने शासकों शासकों अपने शासितों के प्रति उत्तरदायी बनाकर शासन को विधि के अधीनस्थ के विधि के अधीनस्थ कर शक्ति पृथक्करण को प्रभावी बनाकर बहुमत में आस्था रखकर एवं शांतिपूर्ण सुधारों पर बल देकर लॉक ने उदारवाद के प्रमुख तत्वों का भी प्रतिपादन किया है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि लॉक का जो लॉक का जो जो विचार है, सामाजिक समझौते से जो हमारे राज्य का स्वरूप जो समझ में आता है उसके बारे में। अब हम देखते हैं कि समझौता जो है उसकी आलोचना भी की गई है, तो वो समझौते की आलोचना किस आधार पे की गई है। तो लॉक का सामाजिक समझौता संबंधी धारणा अस्पष्ट है क्योंकि समझौता टूट भी सकता है, क्योंकि समझौता को तोड़ा भी जा सकता है, जिस पर ये कहते हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी चलेगी, टूटेगा नहीं। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात बताई है कि लॉक ने मनुष्यों के स्वभाव एवं प्राकृतिक अवस्था की स्वर्णिम अवस्था का चित्रण किया है, जिसमें समझौते का किया जाना तर्कपूर्ण नहीं है। मतलब कि जब ऐसी अवस्था थी तो क्या ज़रूरत थी इस तरह की कोई समझौते की, जब वह स्वर्णिम काल था, लोग स्वविवेक से काम करते थे, बुद्धिमान थे, सोच सकते थे, मिलकर अच्छे से रहते थे, तो फिर समझौते की क्या आवश्यकता थी। तीसरी जो आलोचना की जाती है कि लॉक के अनुसार सामाजिक समझौते के द्वारा यह स्वीकार किया जाता है कि प्राकृतिक अवस्था समाप्त हो जाएगी, परंतु वह प्राकृतिक कानून और प्राकृतिक अधिकारों को बनाए रखना चाहते हैं, जो तर्कपूर्ण नहीं है। अगर समझौते के बाद वह क्या बोलते हैं लॉक कि प्राकृतिक अवस्था समाप्त हो जाएगी, लेकिन वहीं दूसरी तरफ वह प्राकृतिक कानून और प्राकृतिक अधिकारों की बात करते हैं, तो इन दोनों बातों में जो है वो कॉन्ट्रडिक्शन दिखता है कि ये दोनों बात एक साथ कैसे संभव हो सकती है। अगर प्राकृतिक अवस्था है तभी तो प्राकृतिक कानून है, और प्राकृतिक कानून अवस्था है तभी तो प्राकृतिक अधिकार हैं, तो ये कैसे समाप्त होगी। तो इस बार कारण से भी इनकी आलोचना की जाती है। अगली जो इनकी आलोचना की गई है कि सामाजिक समझौते का समझौते द्वारा सर्वसहमति उत्पन्न करता है, और वहीं दूसरी ओर वह जनतंत्र एवं उत्तरदायी शासन की भी वकालत करते हैं, जो दो जो है वो विरोधाभास लगता है, क्योंकि जब एक उत्तरदायी शासन बन जाएगी, होगा ही, जब समझौते सर्व के सबकी सहमति से होगा, तो फिर दूसरी ओर वह जनतंत्र या उत्तरदायी शासन की वकालत क्यों करते हैं, ये जो है विरोधाभास की तरह लगता है। तो ये इसकी आलोचना थी उनके सामाजिक समझौते सिद्धांत की। इसके बाद हम देखते हैं कि जो लॉक के अनुसार जो राज्य, उनके राज्य संबंधी विचार थे वो क्या थे। तो John Lock के अनुसार राज्य की उत्पत्ति सामाजिक समझौते के द्वारा हुई है। तो प्राकृतिक जीवन की असुविधाओं और जो कठिनाइयों को दूर करने के लिए सामाजिक समझौते के माध्यम से राज्य का निर्माण किया गया है। तो लॉक के द्वारा जो राज्य संबंधी विचार जो दिए गए हैं उसको हम अलग अलग बिंदुओं पर चर्चा इस पर करेंगे। तो पहला जो कहा गया है, विचार दिया गया है कि लॉक का जो राज को का जो राज्य है वो सहमति पर आधारित है, इसमें लोगों, पूरे लोगों की सहमति है। दूसरी जो बात कही गई है कि लॉक का राज्य जो है वो जन जन कल्याणकारी राज्य है या जन कल्याण का एक साधन है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात कही गई है कि लॉक का राज्य सीमित एवं मर्यादित है। That means कि जहाँ लॉक, जहाँ एक ऐसी, ऐसे सरकार या राज्य की बात करते हैं जो कम से कम जनता पर शासन करे, रूल करे। लेकिन वही हॉब्स क्या कहते हैं, तो हॉब्स कहते हैं कि राज्य पूरी तरह से, हॉब्स का जो राज्य है वो पूरी तरह से अमर्यादित है और निरंकुश है, क्योंकि संपूर्ण शक्तियाँ एक व्यक्ति को केंद्रित कर देते हैं हॉब्स। तो इस तरह से हम देखते हैं कि लॉक का जो राज्य है वो सीमित है, वो जितना कम गवर्नमेंट जो शासन करेगी वह उतनी अच्छी शासन, शासन व्यवस्था वहाँ की होगी। पांचवी जो महत्वपूर्ण बात कही गई है कि लॉक का राज्य सहिष्णु पर सहिष्णु राज्य है, जिसमें लोगों की आस्था, धार्मिक भावना पर किसी भी प्रकार का कोई चोट नहीं पहुंचाया जाता है, क्योंकि लॉक मनुष्य को एक बौद्धिक प्राणी के रूप में स्वीकार करते हैं। अगली जो बात कही गई है कि लॉक का राज्य निशेषा, निशेष, निषे, निषेधात्मक राज्य है, क्योंकि लॉक के राज्य में व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रताएं दी गई हैं और राज्य के द्वारा अहस्तक्षेप की नीति को अपनाया गया है। तो ये बातें भी कही गई हैं। अगली जो बात कही गई है कि लॉक का राज्य जो है वह एक उत्तरदायी एवं जनतंत्रात्मक राज्य है, जहाँ जन कल्याण, जन भावना एवं जनहितों को ध्यान में रखा जाता है। तो इस प्रकार लॉक के राज्य संबंधी विचार में राज्य के उदारवादी स्वरूप का रू, का रूप जो है वो प्रलक्षित होता है, क्योंकि लॉक का राज्य एक जनतंत्रात्मक राज्य है। तो ये उसके राज्य संबंधी जो विचार थे उसकी चर्चा हमने की। अब हम देखते हैं कि John Lock के ने शासन और सरकार संबंधी क्या विचार दिए हैं। तो लॉक के राजदर्शन में राज्य एवं सरकार के बीच अंतर किया गया है। उसने राज्य एवं सरकार को एक नहीं माना है। उसने उनके अनुसार, लॉक के अनुसार, सामाजिक समझौते से राज्य का निर्माण होता है, ना कि सरकार का। लॉक के अनुसार सामाजिक समझौते के माध्यम से राज्य का निर्माण होता है और तब फिर आपसी सहमति के द्वारा सरकार की स्थापना की जाती है। लॉक का, लॉक का राज्य, लॉक का राज्य एवं सरकार, लॉक राज्य एवं सरकार के बीच संबंध को ट्रस्ट के रूप में देखते हैं। अर्थात लॉक के अनुसार राज्य के निर्माण में, राज्य के निर्माण के बाद जनसहमति के, के द्वारा सरकार का निर्माण होता है। लॉक ने सरकार के तीन अंगों की व्याख्या भी की है और उन्होंने विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका या संघीय शक्ति के के रूप में उसे एक्सेप्ट किया है। और लॉक के अनुसार विधायिका सरकार का सर्वोच्च अंग है और इसमें राज्य के हित में विधि निर्माण करने का कार्य इसके द्वारा किया जाता है। वहीं कार्यपालिका के द्वारा विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों को क्रियान्वित करने का काम किया जाता है। साथ ही साथ न्याय का भी अधिकार लॉक इसी को सौंपता है। लॉक के अनुसार सरकार की जो तीसरी शक्ति जो है वो संघीय शक्ति है और जिसे, जिसका कार्य दूसरे देशों के साथ संधि करना होता है और विदेश नीति संबंधी पहलुओं पर ध्यान देना होता है। इस प्रकार लॉक के द्वारा सरकार के तीनों अंगों के कार्यों को विभाजित करने के कारण मॉन्टेस्क्यू की तरह ही लॉक को भी शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत के प्रणेता के रूप में देखा जा सकता है। हालाँकि ये मॉन्टेस्क्यू की तरह शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत को लागू कर पाने, कर पाएँ, क्योंकि कार्यपालिका में ही इन्होंने न्यायपालिका के कार्य सौंप दिए थे, तो इसलिए नहीं ठीक से कर पाए एवं विधायिका को सर्वोच्च बना देते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि शक्ति का पृथक्करण का बीज लॉक के दर्शन में हमें देखने को मिलता है एक आंशिक रूप में। जो सरकार का वर्गीकरण है तो लॉक ने अरस्तु हॉब्स की तरह सरकार के रूपों को वर्गीकृत नहीं करते, परंतु इन्होंने सरकार के तीन रूपों का उल्लेख किया है। पहला जो है कि यदि समाज विधायिका शक्ति के हाथ, यदि समाज विधायिका शक्ति अपने हाथों में रखता है तथा वहाँ स्वयं निर्मित कानूनों को क्रियान्वित करने के लिए कुछ अधिकार, अधिकारियों को की नियुक्ति करता है तो ऐसी सरकार जनतंत्रात्मक सरकार कहलाती है। दूसरा, यदि समाज अथवा बहुमत विधायी शक्ति को कुछ गिने चुने लोगों के या अधिकारियों के हाथों में सौंपता है तो उसे वर्ग तंत्र कहता है। और तीसरा, यदि विधायिका शक्ति एक व्यक्ति के हाथ में सौंप दी जाती है तो इसे राजतंत्र के रूप, राजतंत्र के रूप में स्वीकार किया जाता है। और इस तरह से लॉक ने, लॉक जो है जनतंत्रात्मक शासन पद्धति या सरकार को स्वीकारते हैं और इसे भी, इसे ही सर्वोच्च, सर्वोत्तम शासन पद्धति के रूप में इसको स्वीकारते हैं, क्योंकि जनतंत्र में उत्तरदायी शासन, जनभावना, जनता का हित एवं जन कल्याण का ध्यान रखा जाता है। तो इस प्रकार इन्होंने जो इनका जो स्वरूप है वो एक जनतंत्रात्मक और एक सीमित सरकार का जो है वो कंसेप्ट देते हैं। अब है कि सरकार के कार्य क्या होंगे, <coughs> तो लॉक ने सरकार के सरकार के बहुत सारे कामों का उल्लेख किया है, जिसमें से सरकार का मुख्य कार्य जो है वो कानून या विधि का निर्माण करना है, जो व्यवस्थापिका अंग के द्वारा किया जाता है। दूसरा, सरकार का दूसरा मुख्य कार्य कानून के क्रियान्वयन एवं न्याय की स्थापना करना है, जो कार्यपालिका के द्वारा किया जाता है। तीसरा, जो सरकार नागरिकों के कल्याण की हितों की रक्षा, शांति को स्थापित करने का कार्य करती है। चौथा, यह अन्य देशों के साथ संधि समझौते कार्य भी करती है। और इस प्रकार लॉक के सरकार, लॉक का जो सरकार है तो सरकार के कार्य एवं सारे कार्य वो जो कि जनतांत्रिक सरकारें या शासन पद्धति वाले देशों में सरकारें करती हैं, उन सभी कार्यों को करने का अधिकार लॉक लॉक के जो जनतंत्रात्मक जो सरकार है उसको भी वो अधिकार होता है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे, ये तो उनके राज्य एवं सरकार संबंधी धारणा थी। अब हम उनके प्राकृतिक अधिकारों संबंधी जो उनके विचार थे, सिद्धांत हैं, उसको देखते हैं कि उसमें क्या है कि लॉक के प्राकृतिक अधिकार एवं जो व्यक्तिगत संपत्ति से संबंधित जो उनके विचार थे उनका अध्ययन करेंगे। तो लॉक के प्राकृतिक अधिकारों की धारणा इस उनके राजनीतिक दर्शन का सार है। लॉक के द्वारा सभी मनुष्य या मनुष्य जो व्यक्ति है सामाजिक समझौते कर राज्य की स्थापना इसलिए करते हैं ताकि उनके प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा हो सके या रक्षा की जा सके। और लॉक प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा का कार्य सरकार को सौंपते हैं। लॉक के अनुसार प्राकृतिक अधिकार वैसे अधिकार हैं जिनके अभाव में ना तो मनुष्य अपना जीवन जी सकता है और ना ही अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकता है। अर्थात लॉक के अनुसार यह प्राकृतिक अधिकार मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं हैं जिसके अभाव में मनुष्य के जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। अतः लॉक का मानना है कि राज्य के द्वारा प्राकृतिक अधिकारों की सुरक्षा की जानी चाहिए। लॉक ने तीन तरह के प्राकृतिक अधिकारों की चर्चा की है, जिसको मैंने पहले भी बताया, और उसमें जो पहला जो हम प्राकृतिक अधिकार बताया है वो है जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ। दूसरा जो अधिकार है स्वतंत्रता, राइट राइट टू लिबर्टी, और तीसरा संपत्ति का अधिकार जिसे राइट टू प्रॉपर्टी कहते हैं। तो जीवन का अधिकार क्या है? तो जीवन का अधिकार लॉक के अनुसार मनुष्यों को जीवन जो है, जीवन का अधिकार जो है वो प्राकृतिक कानून से प्राप्त हुआ है और अतः उसको अपनी जीवन की सुरक्षा करने का अधिकार है। वह ना तो अपने जीवन को समाप्त कर सकता है और ना ही व्यक्ति जो है उसे उस दूसरे के जीवन को छीन सकता है प्राकृतिक अधिकार के अनुसार।
दूसरा चीज़ जो स्वतंत्रता का अधिकार है तो स्वतंत्रता के अधिकार से आशय अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करने से है, अर्थात कोई भी व्यक्ति स्वतंत्रतापूर्वक कोई भी कार्य कर सकता है, परंतु प्राकृतिक कानूनों के द्वारा इस पर नियंत्रण नियंत्रण भी लगाया जा सकता है, इसकी बात लॉक ने कही है। अर्थात कोई भी व्यक्ति अपने स्वतंत्रता का प्रयोग करते समय दूसरे की स्वतंत्रता का हनन नहीं करेगा। और तीसरा है जो संपत्ति का अधिकार, तो लॉक ने अपने संपत्ति के अधिकार में यह स्वीकार किया है कि इसके बिना किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास संभव नहीं है, क्योंकि संपत्ति व्यक्ति के व्यक्तित्व के को निखारती है, उसमें सोचने समझने की शक्ति विकसित करती है। अतः लॉक अपने संपत्ति के अधिकार में व्यक्तिगत संपत्ति की वकालत करते हैं और राज्य को ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक स्वतंत्रता व्यक्ति को देने की बात कहते हैं। लॉक का प्राकृतिक अधिकार उदारवाद का केंद्र बिंदु है, जिसके कारण लॉक को उदारवाद का जनक भी माना जाता है, परंतु अपने प्राकृतिक अधिकारों के कारण लॉक खुद ही आलोचना के पात्र बन जाते हैं, क्योंकि लॉक जिस व्यक्तिगत संपत्ति की बात करते हैं उसे यह उससे यह भय है कि समाज में वर्ग विभेदता उत्पन्न हो जाएगी, जिसका वह बाद में मार्क्सवादियों के द्वारा जो है इसकी आलोचना की गई है कि की गई है और इसी खाई को पाटने के लिए उदारवाद का नया रूप जो है सामने आया, जो कि सकारात्मक उदारवाद कहा गया। तो इस ये थे उनके स्वतंत्रता संबंधी विचार। और अब हम देखेंगे कि राजनीति के क्षेत्र में जो उनका योगदान था वो क्या था, उन्होंने क्या जो है योगदान जो है उनकी देन क्या है, उसकी चर्चा अब हम लोग करते हैं। तो लॉक के दर्शन में मौलिकता, संबद्धता और स्पष्टता का अभाव के साथ साथ अन्य कई खामियां बताई गई हैं, परंतु इन सब के बावजूद राजनीतिक चिंतन के इतिहास में कई महत्वपूर्ण देनों के कारण लॉक का जो का स्थान जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें पहली जो बात बताई गई है कि राजनीति शास्त्र के प्रति लॉक की प्राकृतिक अधिकारों का जो सिद्धांत है, the theory of natural rights है, जिसमें जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति को मनुष्य के जन्म सिद्ध स्वाभाविक अधिकार मानते हुए कहा है कि इनकी रक्षा करना राज्य का कर्तव्य है। राज्य किसी भी व्यक्ति के इन अधिकारों का, इन प्राकृतिक अधिकारों का आ, को जो का जो है से वंचित नहीं कर सकता। यदि किसी राज्य के द्वारा प्राकृतिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो राज्य के विरुद्ध जनता कदम उठा सकती है। और आज तक आज तक लॉक के प्राकृतिक अधिकारों की भांति ही नागरिकों को मौलिक अधिकार भी दिए गए हैं विभिन्न संविधानों के माध्यम से।
दूसरा जो इनका कंट्रीब्यूशन है कि लॉक के द्वारा राज्य का निर्माण जनता की रक्षा यानी कल्याण के लिए किया जाता है। वह कहता है कि जनता के लिए राज्य है, ना कि राज्य के लिए, राज्य के लिए जनता नहीं। इस प्रकार लॉक ने राजनीतिक, राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में व्यक्तिवादी सिद्धांतों को महत्वपूर्ण बनाने का प्रयास किया है। तीसरी जो महत्वपूर्ण जो इनकी, इनका then था कि लॉक ने जनता की सहमति पर आधारित वैधानिक शासन संबंधी विचार का प्रतिपादन किया, जिसे लॉक का then के रूप में कहा जा सकता है। लॉक ने अपने इस सिद्धांत के माध्यम से राजाओं के दैवीय अधिकारों द्वारा शासन करने की सिद्धांत का प्रबल खंडन किया है और अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के राजनीतिक सुधार सुधारकों का प्रमुख प्रेरक सिद्धांत लॉक का वैधानिक शासन संबंधी विचार ही था। लॉक के विचारों का प्रभाव नालपोल, जेफरसन, काबूर आदि सुधारवादी सुधारवादी प्रयास के पीछे भी रहा है। लॉक का कहना है कि जनता के हाथों में संप्रभुता होती है। वह वह यह मानता है कि व्यक्ति राज्य को अपने अधिकार कुछ विशेष उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ही सौंपते हैं, शेष अधिकार तथा संप्रभुता जनता में ही बनी रहती है। लॉक के इस प्रयास को महत्वपूर्ण माना जा सकता है। लॉक ने राजनीति शास्त्र में शक्ति पृथक्करण, सेपरेशन ऑफ पावर के सिद्धांत का भी बीजारोपण किया है और इस सिद्धांत का को खास करके अमेरिकी राजनीतिज्ञों एवं विचारकों पर इसका गहरा प्रभाव पड़ा। और उल्लेखनीय है कि मॉन्टेस्क्यू के इसी इसी के आधार पर अपने शक्ति विभाजन के तथा शासन संबंधी त्रिवर्गीय विभाजन के सिद्धांत का निर्माण किया है। लॉक की एक और उपयोगिता यह then यह है कि यह कि उपयोगितावादी सिद्धांत भी इसे माना जा सकता है, क्योंकि उसने बहुत ही महत्वपूर्ण बात की ओर ध्यान आकर्षित दिला किया है कि मनुष्य का संपूर्ण कार्य सुखों की प्राप्ति के लिए और दुखों के निवारण के लिए किया जाता है। लॉक का कहना है कि मनुष्य द्वारा नैतिक सिद्धांत के अनुसरण के पीछे भी आनंद का उद्देश्य है। वास्तव में बेंथन, बेंथम पर लॉक के इसी विचार का महत्वपूर्ण जो है वो प्रभाव हमें देखने को मिलता है। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कि आधुनिक पाश्चात्य विचारकों में लॉक का स्थान बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह एक समझौतावादी विचारक हैं और इन्होंने नए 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 चीज़ों को राजनीति में उसका बीजारोपण किया, जैसे कि जनतांत्रात्मक शासन व्यवस्था की बात की इन्होंने, उसके बाद सीमित सरकार की बात की, सेपरेशन ऑफ पावर की बात की, पहली बार धर्मनिरपेक्ष सरकार की बात की इन्होंने। उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण इन्होंने तीन प्रमुख जो है प्राकृतिक अधिकारों की बात की, स्वतंत्रता, जीवन का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इनकी राजनीतिक चिंतन में इनकी प्रमुख then जो है वो है। और हर और बहुत सारे विचारक जो इनके बाद बाद आए उन्होंने इन विचारों को आगे भी बढ़ाया है और इसका एक राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में इनका एक महत्वपूर्ण स्थान जो है वो प्राप्त है। तो ये थे John Locke. John Locke हमने पढ़ा John Lock की जीवनी के बारे में, उनकी रचनाओं की शैली के बारे में कि किस तरह की है शैलियाँ हैं, और फिर उनके तीन सिद्धांत जो पॉलिटिकल उनकी रचनाओं को पढ़ा, उसके बाद उनकी जो तीन शैलियाँ हैं, तीन उनके सिद्धांत थे राजनीति से संबंधित। स्पेशली हमने देखा उनका राज्य के स्वरूप से संबंधित, समझौतावादी संबंधित राज्य से कैसे कैसे राज्य की उत्पत्ति होती है, और तीसरा हमने देखा उनके प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को हमने देखा। तो ये था John Lock का सिद्धांत या उनका परिचय या उनका विचार। I hope आपको समझ में आया हो। आज का क्लास हम यही समाप्त करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरी वीडियो देखें ताकि आप लोग जो है वो पूरा उसका नोट्स को अच्छे तरह से बना पाएँ, उनके सारे विचारों को समझ सकें। और वीडियो को ऐसा नहीं कि हम दो मिनट एक मिनट देखें फिर छोड़ दिए, तो आप उसको पूरी तरह जब तक नहीं देखेंगे तब तक आपको ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी पाँच मिनट दो मिनट देखने के बाद। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप कंटिन्यूसली लगातार उस कम्प्लीटली उस वीडियो को देखें, जिससे कि आपका कोई भी जो कंसेप्ट आपका बाकी रह जा रहा है, समझने में परेशानी हो रही है, वो आपको परेशानी नहीं हो और आप अच्छी तरह से अपनी पढ़ाई जारी रख सकें। आज का हमारा क्लास यही समाप्त होता है। नए टॉपिक के साथ बहुत जल्द हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.